आज हम इस बायोग्रफी वीडियो में बात करेंगे टीवी इंडस्ट्री के हैंसम एक्टर वीवियन डिसेना के बारे में जो लाखो युवाओं के दिल पे राज करते हैं खबरों की माने तो वीवियन डिसेना बिग बॉस चौदा में भाग लेने वाले हैं फैंस बहुत उत्सुक है वीवियन की बिग बॉस चौदा में आने की बात को लेकर तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर दें और साथ में बेल आइकोन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारा वीडियो आप तक पहले पहुँचे एक छोटे सहर और मध्योवर के परिवार से तालुक रखने वाले वीवियन डिसेना ने अपनी मेहनत के दम पर आज जो मुकाम हासिल किया है वह काबिले तारीफ है आईए जानते हैं उनकी जीवन से जुड़ी कुछ खास बाते हैं वीवियन डिसेना का जन्म 28 जून 1988 को मंध्य परिदेश के उच्चेन जिले में हुआ था वेप प्रोफेशन से एक एक्टर और मॉडल है वीवियन का निकनेम है वेप उनके पिताजी का नाम है डंकन डिसेना और उनके माताजी का नाम है स्यामलता डिसेना उनकी एक छोटी बहन भी है जिनका नाम परवरा ग्रासिया है वीवियन का रिलेजन की बात करें तो वो रिलेजन से क्रिश्चन है उनकी स्कूली सीख्चा लोकमानिय तिलग हाई स्कूल मुंबई से हुई थी वीवियन पढ़ाई में काफी अच्छे थे उन्होंने बारवी के बाद राज्यस्तर्य इंजिनिरिंग परिक्षा में उतेनी की थी लेकिन बाद में मौडलिंग और एक्टिंग छेत्र में आज आने के कारण उन्होंने कॉलेज की सिख्चा पूरी नहीं की उनके हाइट और वेट की बात करें तो हाइट है 5 फिट 11 इंच और वेट है 84 केजी वीवियन ने टीवी इंडस्ट्री में डेब्यू किया कसम से एक्टा कपूर के टीवी सिरियल से लेकिन उन्हें शोहड़त हासिल हुई एक्टा कपूर के सूपर नैच्छुल ड्रामा प्यार की ये कहानी टीवी सिरियल से वीवियन ने कई रियालिटी शोज में भी हिस्सा लिया जिन में जलक दिखलाजा और खत्रों के खिलारी जैसे बरे रियालिटी शोज सामिल है Marriage Life सिरियल प्यार किये कहानी के दोरान वीवियन डिस्तेना के मुलाकात वह वीच दोरावाजी से हुई जो उस शो में उनकी को स्टार थी एक दूसरे को तीन साल डेट करने के बाद दोनों ने शादी कर ली लेकिन दोनों का रिस्ता लंबा नहीं डिक पाया Compatibility इशू के कारण दोनों ने तलाग ले लिया Net Roth सेलरी की बात करें तो वे सुटिंग के लिए 90,000 रुपे चार्ज करते हैं 2020 तक वीवेन की अनुमानित कुल संबत्ती 0.8 मिलियन डॉलर है इनका कार कलेक्शन की बात करें तो उनके पास Audi A6 कार है जिसके कीमत 25 लाख रुपे है तो दोस्तो आज का वीडियो यही तक था अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना